एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अब सतवंती बनकर बैठी लूट खायो संसार। कुछ ऐसा ही हाल है। यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं भारत, अब जाकर भारत से क्या चाह रहे हैं। पहली यात्रा है इस साल की और यहाँ पर आगे को लेकर क्या मांग करना चाहते हैं भारत से, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ एन मौके पर पाकिस्तान को चाइना से मिला है बड़ा वाला धोखा, वो भी तब जब अफगानिस्तान के साथ जंग के हालात बन रहे हैं। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। रूस यूक्रेन का युद्ध घटने की बजाय, समाप्त होने की बजाय बढ़ने की दिशा की तरफ बढ़ रहा है और ये ऐसे बढ़ रहा है क्योंकि फ्रांस भी इस युद्ध में एंटर करना चाह रहा है, ऐसे आरोप क्रेमलिन लगा रहा है। और अब तो राष्ट्रपति पुतिन ने वर्ल्ड वॉर थ्री से कुछ स्टेप दूर है ये कह दिया है अपने भाषण के दौरान। ऐसे में यूक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्री कुलेबा इस साल पहली बार पहुंच रहे हैं भारत और भारत में ये मुलाकात करेंगे भारतीय विदेश मंत्री के साथ। साथ ही साथ स्विट्जरलैंड में एक शांति शिखर सम्मेलन होने वाला है और इस शांति शिखर सम्मेलन में भारत से बहुत ज़्यादा उम्मीदें लेकर बैठा है यूक्रेन। यूक्रेन चाह रहा है कि भारत उसके तरफ से शांति प्रस्ताव के लिए रूस के ऊपर दबाव डाले और मार्च के लास्ट तक दिमित्री कुलेबा आने की बात कर रहे हैं। शांति शिखर सम्मेलन के लिए भारत का समर्थन मांगेंगे। वो भी इस बात को जानते हैं कि भारत एक बड़ा लोकतांत्रिक देश होने के साथ साथ रूस का दोस्त भी है। ऐसे में भारत की हामी का एक बहुत बड़ा असर होगा। पर सवाल ये उठता है कि जनवरी महीने में 2024 में दिमित्री कुलेबा और डॉक्टर एस जयशंकर के बीच में फोन पर बातचीत हुई थी और तब यूक्रेन ने अपने यहाँ हो रहे संघर्ष को भी बताया था और साथ ही यूक्रेन जो शांति फॉर्मूला लेकर आया है उसने उसे भी बताया था। आपको बता दें, सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि यूक्रेन का 10 पॉइंट का शांति समझौता है और एक ऐसा शांति समझौता है जिसे नहीं मानेगा रूस, क्योंकि इसमें वो कह रहे हैं कि आप अपनी सेना को भी वापस लो, वो कह रहे हैं कि उन इलाकों को भी छोड़ो, वो कह रहे हैं कि वॉर क्राइम्स को सुनिश्चित करो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो चीज़ें मानने वाली नहीं लग रही हैं। भारत तो वैसे हमेशा से कहता आया है कि रूस यूक्रेन को लड़ाई बढ़ानी नहीं चाहिए, आपस में बातचीत और कूटनीति के जरिए ही समाधान निकल सकता है। अब देखने वाली बात होगी कि आगे क्या होता है। फिलहाल के लिए इनका आना इस वक्त खबरों में है। तो वहीं दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी चीज़ हो रही है और ये बड़ी चीज़ अपने पड़ोसी पाकिस्तान के साथ हो रही है। वैसे एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं कांठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ा करती, लेकिन पाकिस्तान की न जानी कौन सी कांठ की हांडी है, हांडी ही बदल देता है और बार बार चढ़ा देता है। अब कैसी मजबूरी है। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप, इस जगह ये जो दो जगह देख रहे हैं ना, खोस्त और पक्तिका, यहाँ पर बवाल मचा हुआ है। पाकिस्तान ने इन दोनों इलाकों में एयर स्ट्राइक किया और इस एयर स्ट्राइक के बाद अफगानिस्तान ने तीन चौकियों पर धुआंधार हमला किया, लेकिन ये लड़ाई अभी खत्म होती हुई नहीं दिख रही है। अल जजीरा की एक रिपोर्ट देख रहे हैं, कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने भी चेतावनी दी है कि अफगानिस्तान अगर तुम हमला करोगे तो हम तुम्हारे ऊपर और भी बड़ा हमला करेंगे। तो वहीं तालिबान का कहना है कि तुम्हें इसकी सजा भुगतनी होगी जो तुम कह रहे हो और जो तुम कर रहे हो। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। माना जा रहा है कि यहाँ एक बहुत बड़ा युद्ध तो नहीं, लेकिन एक युद्ध यहाँ पर छिड़ सकता है। एक छोटा मोटा ही सही, लेकिन ये कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर आगे बढ़ सकता है। उस रूपरेखा में दोनों देश जा रहे हैं। पाकिस्तान के एयर स्ट्राइक में भी अच्छा खासा अफगानिस्तान का नुकसान हुआ है, तो वहीं अफगानिस्तान ने भी जो चौकियों पर हमला किया है उसको लेकर अभी खबर तो नहीं आई है, पर कहा जा रहा है कि वहां पर भी नुकसान हुआ है। रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि स्थिति बिगड़ न जाए, इसलिए जल्दी से जल्दी दोनों देशों के प्रतिनिधियों को बातचीत करनी चाहिए, पर ऐसा लगता नहीं है कि दोनों के बातचीत अभी काम आने वाले हैं। पाकिस्तान का कहना है कि तुमने हमारे आतंकी छिपाए थे, इसलिए हमने तुम पर हमला किए। तालिबान का कहना है कि देखो हमने कुछ भी नहीं छिपाया है, पर यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो छिटपुट झड़पें हो रही है वो छिटपुट झड़पें बड़े पैमाने के युद्ध में तो न सही, लेकिन छोटे पैमाने के युद्ध में बदल सकती है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो जाहिर तौर पर पाकिस्तान ने सेना की तैनाती शुरू कर दी होगी और पाकिस्तान ने अपने टैंक वगैरह, तोप वगैरह भी उधर तैनात करने शुरू कर दिए होंगे, क्योंकि ये कहा जाने लगा कि सारे तोपों का मुंह अब तालिबान पाकिस्तान की तरफ कर रहा है। पर पाकिस्तान को इस मामले में एक बहुत बड़ा झटका मिला है। भारत के टी नाइन्टी टैंक जब आए तब पाकिस्तान ने चाइना से गुहार लगाई, हमारी मदद करो। चाइना ने बोला कोई नहीं, तुम हमें एक बड़ा ऑर्डर दे दो, हम तुम्हें वी टी फोर टैंक दे देंगे। चाइना ने बड़ा ऑर्डर दे दिया, छः सौ उनासी वी टी टैंक मिल गए और पाकिस्तान ने ऑर्डर दे दिया, एक सौ छिहत्तर वी टी फोर टैंक मिल गए। बाद में इस ऑर्डर को बढ़ा दिया गया, तीन सौ टैंक कर दिया गया। ये बात कब की है? दो हज़ार सत्रह की है। और जब वी टी टैंक डिलीवरी के लिए आए तो बड़े शान शौकत से इसका परीक्षण किया गया। फील्ड फायरिंग करते ही ये फेल हो गया। अब जैसे ही फेल हो गया, बी टी फोर में एक के बाद एक कई सारी समस्याएं दिखनी शुरू हो गई। तो पाकिस्तान ने कहा कि नहीं जी नहीं जी, हमें जो 300 टैंक का ऑर्डर दिया था वो नहीं बनवाना है, हम ऐसा करते हैं एक नया कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं, छः सौ उनासी हम टैंक बनाएंगे, हैदर टैंक, और ये हैदर टैंक बनेंगे पाकिस्तान के अंदर ही। अब यहाँ पर चीन की कंपनी नोरिनको के साथ एक अलग समझौता किया गया और इस समझौते में कहा गया कि पाकिस्तान के तक्षशिला कारखाने में इसका निर्माण किया जाएगा। अब देखिए यहाँ झोल क्या था, उन्हीं वीटी टैंकों को नया नाम दे दिया गया हैदर ब्रांड। पाकिस्तान ने सोचा गलत नहीं था, पाकिस्तान ने ये सोचा था कि हम लोकल में मिलकर बनाएंगे तो हम पार्ट्स पर ध्यान देंगे, जैसे कि टैंक का चेचिस एकदम ही अलग माप का था, तो ये चाहते थे कि अपने सामने निगरानी में बने, अगर यही टैंक है तो कोई बात नहीं है, इन टैंकों को हम निगरानी में बनाएंगे, अच्छा बनेगा। लेकिन चाइना तो चाइना है, यहाँ पर उन्हीं टैंकों को अब वीटी टैंक नहीं कहा गया, हैदर टैंक कहा गया। और ये जो आर्टिकल बता रही है उसके अनुसार हैदर टैंक को सामने रख दिया गया। अब इसका एक समारोह था, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जहां चाइना और पाकिस्तान के जनरल मुनीर दोनों ही दिख रहे थे। ये फील्ड टेस्ट करने के लिए उतरा था, जैसे ही ये फील्ड टेस्ट करने के लिए उतरा वैसे ही यहाँ पर फेल हो गया। पहले फील्ड टेस्ट में ही ये फेल हो गया। भारत के टी नाइन्टी का ये मुकाबला करने के लिए उतरा था, लेकिन इसकी भी हालत खस्ता है। दरअसल ऊपर से कुछ और है, अंदर से कुछ और है, यही वजह है कि इसकी स्थिति ऐसी हुई है। वैसे अफगानिस्तान के साथ युद्ध के समय ये सब कुछ होना पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।